हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखने वाले हैं ट्वेल्थ ocm का चैप्टर नंबर 1, जिसका आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टेक्निक्स ऑफ scientific management. इसके अंदर जो हमारा लेक्चर नंबर 7 है, बेसिकली ये पार्ट 2 है टेक्निक्स ऑफ scientific management का। सबसे पहले हमने लेक्चर नंबर 3 यानी कि जो पार्ट 1 था टेक्निक ऑफ scientific management का, उसके अंदर 3 देखे थे टेक्निक्स। आज हम लोग बाकी के 3 देखने वाले हैं। अगर आपने लेक्चर नंबर 6 नहीं देखा है तो आप लोग जाकर देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया गया है। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और वीडियो को लाइक भी कर देना। तो स्टार्ट करते हैं देन। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ और आपको रिवाइज़ कर देता हूँ कि टेक्निक्स का मतलब क्या होता है scientific management का। तो देखो, टेक्निक का मतलब होता है, देखो प्रिंसिपल्स जो है वो हमें गाइड करते बताते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। जैसे कि प्रिंसिपल्स कहते हैं कि आपको अपने एम्प्लॉयज़ को खुश रखने के लिए उनको सही तरीके से पैसे देने चाहिए, फेयर रेम्यूनरेशन दे-, देने चाहिए। वही टेक्निक जो है वो कहते हैं कि आपको किस तरह से पैसे देने चाहिए, मतलब वो स्टेप्स बताते हैं, यानी कि फेयर रेम्यूनरेशन किस हिसाब से देने चाहिए वो बताते हैं टेक्निक्स। ठीक है, यानी टेक्निक्स हमको स्टेप्स बताते हैं और, और जो प्रिंसिपल्स है वो सिर्फ हमें एडवाइस देते हैं। तो यहीं पे वो टेक्निक्स का यहाँ पे काम आता है, रोल आता है कि टेक्निक्स हमें बताते हैं कि किस तरह से हमें साइंटिफिक स्टडी करनी है, किस तरह से हमें रेम्यूनरेशन को फिक्स करना है, ये सारी चीज़ें बताती है हमें टेक्निक्स। ठीक है, तो ये दोनों टेलर्स ने दिए हैं scientific management के। नाउ सब हमारा जो चौथा जहाँ पर हमने छोड़ा था पिछली बार, चौथा जो हमारा टेक्निक है वो है साइंटिफिक सिलेक्शन एंड ट्रेनिंग। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि हमें किसी भी तरह का नया एम्प्लॉय जो है उसको जब हम सिलेक्ट कर रहे रहेंगे, जैसे इमेज में आपको दिख रहा है यहाँ पर ये जो मैनेजर है ये सिलेक्ट कर रहा है कि किस आदमी को मैं चूज़ करूँ। तो इसको चूज़ करने के लिए क्या करेगा, पहले वो देखेगा कि ये जो आदमी इतने सारे लोग हैं तो इन सब में क्या-क्या क्वालिटीज़ है, क्या-क्या मतलब इनके अंदर मतलब बेसिकली क्या-क्या क्वालिफिकेशन इन लोगों ने की है, उस हिसाब से वो सिलेक्ट करेगा कि ये जो है मेरे काम के लोग हैं कि नहीं। अगर काम का आदमी नहीं होगा तो उसको नहीं रखेगा, सिलेक्ट नहीं करेगा, जो काम का होगा उसको सिलेक्ट कर देगा। ठीक है, तो इसी को साइंटिफिक सिलेक्शन और ट्रेनिंग कहते हैं कि उनको सिलेक्ट करने के बाद हम उनको ट्रेनिंग देंगे। Management can select right person from the right job by using scientific selection procedure. यानी कि हम मैनेजमेंट जो है वो सही आदमी को चूज़ करनी चाहिए एक साइंटिफिक सिलेक्शन की मदद से, यानी कि उनको ऊपर पूरी रिसर्च करनी चाहिए कि ये जो आदमी है ये किस तरह का आदमी है, इसने कौन सी कौन सी पढ़ाई की है, इसको क्या क्या आता है, इसके क्या क्या स्किल्स है, इसके क्या क्या क्वालिटीज़ है, ये सारी चीज़ें देखने के बाद जाकर हमें उसको सिलेक्ट करना चाहिए। Needs to fix job specification as per requirement. Employees are selected according to the predetermined standards in an impartial way. मतलब क्या कि हमको क्या करना है, एम्प्लॉयज़ को देखना है, सिलेक्ट करना है किस हिसाब से, जो भी हमने पहले से क्राइटेरिया रखा था सिलेक्शन का कि इस हिसाब से रखना है कि ये जो एम्प्लॉय है इसके पास, जैसे कि अगर मान लो हम लोग सिलेक्ट कर रहे हैं किसी आदमी को खाना पाना, पकाने के लिए, तो हमको देखना है कि वो जो आदमी है उसको खाना पकाना आता है कि नहीं आता, कौन से कौन से डिशेस आते हैं, क्या क्या स्किल्स है उसके पास और कितने दिन कितना एक्सपीरियंस है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद हमारे जो क्राइटेरिया यानी हमने जो पहले से सेट करके रखा है कि वो जो हम आदमी को सिलेक्ट करेंगे उसके पास ये ये क्वालिटी होनी चाहिए, ये उसके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तब जाकर हम उसे सिलेक्ट करेंगे, तब जाके हमें उसे सिलेक्ट करनी चाहिए। ठीक है, After selection management should provide the proper training programs to increase their efficiency. यानी कि अब मान लो हमने सिलेक्ट कर ही लिया है, अब सिलेक्ट करने के बाद क्या करेंगे, तो सिलेक्ट करने के बाद उसको हम ट्रेनिंग देंगे अपने काम के बारे में। यानी कि हमने सिलेक्ट कर लिया, अब उसे ट्रेनिंग देंगे कि अब ये हमारा ये जो काम है आपको इस इस तरह से काम करना है, आपको ये करना है, ये करना है, ये करना है, ये करना है। उसको पूरी ट्रेनिंग देंगे ताकि वो अच्छी तरह से हमारे काम में एक्सपर्ट बन सके और अच्छे तरीके से काम कर सके, ठीक है। तो यही ये कहता है ये टेक्निक कि पहले साइंटिफिक तरीके से सिलेक्ट करो, उसके बाद उसे ट्रेनिंग दे दो ताकि वो आपके काम में अच्छा बन पाए। अब पांचवा वाला जो हमारा टेक्निक है वो है फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन। मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि टेलर जो है, देखो टेलर कहते हैं कि हमारी कंपनी के अंदर क्या होना चाहिए, प्लानिंग जो है वो कोई और करना चाहिए और उसका जो प्रोडक्शन है यानी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो कोई और करना चाहिए। यानी प्लानिंग का डिपार्टमेंट किसी और के पास होना चाहिए और प्रोडक्शन का डिपार्टमेंट किसी और के पास होना चाहिए, ताकि दोनों मिक्स ना हो और दोनों एक दूसरे में मिले ना। यानी कि ऐसा नहीं कि आप ही प्लानिंग की है फिर आप ही जाकर उसको इम्प्लीमेंट भी कर रहे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए। अलग-अलग लोग करने चाहिए, प्लानिंग को कोई और करेगा और इम्प्लीमेंट कोई और करेगा, यानी प्रोडक्शन कोई और करेगा, ठीक है। तो इसके लिए वो क्या कहते हैं कि हमें आठ लोग बनाने चाहिए, यानी आठ एक्सपर्ट्स रखने चाहिए जो इन काम को कर सकते हैं। यानी प्लानिंग के लिए हम चार लोग को रखेंगे, चार एक्सपर्ट्स को रखेंगे, और जो इम्प्लीमेंटेशन है यानी कि प्रोडक्ट को बनाने का जो काम है वो चार लोगों के हाथ में देंगे, यानी चार एक्सपर्ट्स के हाथ में देंगे, ठीक है। तो यही कहते हैं, यानी कि फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर यही है कि हम दो जो प्लानिंग और जो इम्प्लीमेंटेशन है उन दोनों को अलग-अलग कर देते हैं और दोनों के अंदर चार-चार एक्सपर्ट्स को बैठा देते हैं जो दोनों जो डिपार्टमेंट है उसको संभालने का काम करते हैं, ठीक है। अब वो चार-चार कौन है तो उसके बारे में देखते हैं। सबसे पहला जो है प्लानिंग लेवल में यानी प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंदर वो आते हैं, उसके अंदर चार है। सबसे पहला है रूट क्लर्क। अब इसके नाम से पहले सजेस्ट कर देता हूँ, रूट क्लर्क का मतलब, जैसे रूट क्लर्क क्या है, रूट क्लर्क मतलब हमें बताने वाला, रास्ता बताने वाला कि आपको क्या करना है, किस तरह से करना है, ठीक है। तो टेल्स, ये रूट क्लर्क जो है वो कहता है कि tells how work moves from one machine to another, यानी कि एक तरीके से मतलब किस तरह से हमें काम करना है ये बताता है रूट क्लर्क, ठीक है। मतलब रास्ता बताने का काम करता है रूट क्लर्क कि हमें क्या करना है, किस तरह से करना है। इस दूसरा है इंस्ट्रक्शन क्लर्क। अब ये देखो क्या कहता है, तो record instruction to complete the work, यानी कि जितने भी काम है मतलब जिस जितने भी इंस्ट्रक्शंस रहते हैं हाई लेवल से आते हैं कि हमें ये ये काम करना है, ये जितने भी इंस्ट्रक्शंस रहते हैं वो सारे जो इंस्ट्रक्शन है ये रखते हैं अपने पास ताकि काम हो सके, ठीक है। तो इसका ये काम होता है, इंस्ट्रक्शन रखने का काम होता है। टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क तीसरा है, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, तो टाइम और कॉस्ट जो रहती है, यानी टाइम की स्टडी करना है इसको कि कोई भी काम को करने के लिए कितना समय लग रहा है, ये सबकी स्टडी इसी को करनी रहती है। और कॉस्ट के बारे में भी इसी को स्टडी करनी है कि किसी भी सामान को बनने में भी कितना पैसा लग रहा है, खर्चा लग रहा है, इसको भी यही स्टडी करना है, ठीक है। तो टाइम और कॉस्ट क्लर्क जो है वो ये डिटरमाइन करता है कि कितना समय लगता है किसी वो काम को ख़त्म करने के लिए और कितना कॉस्ट लगता है, ये सारी चीज़ों को स्टडी करेगा।
और चौथा जो हमारा है, जो चौथा एक्सपर्ट है वो है डिसिप्लिन, ठीक है। अब ये जो बेसिकली आदमी रहेगा, जो ये जो इसका काम होगा डिसिप्लिन मेंटेन रखने का, यानी कि जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन रहेंगे हमारी कंपनी के, उन उन वो जो रूल्स है उनको हमारे जो एम्प्लॉयज़ है वो फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे, इसके ऊपर हम ध्यान देंगे। ये जो क्लर्क है वो ध्यान देता है कि ये इंश्योर करता है कि जो वर्कर्स है वो फैक्ट्री के रूल्स या फिर कंपनी के जो रूल्स है उसको फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे, तो ये उनका काम रहता है, ठीक है। प्लानिंग डिपार्टमेंट के चार एक्सपर्ट है, rule clerk, instruction clerk, time and cost clerk और डिसिप्लिन, ठीक है। ये चार क्लर्क है, आपको पेपर में आ सकते हैं। नाउ हमारा जो दूसरा डिपार्टमेंट है वो है इम्प्लीमेंटेशन लेवल, यानी कि इसके अंदर क्या होगा, अब यहाँ पर लोग जो है वो काम करेंगे, यानी प्रोडक्ट बनाने का काम करेंगे, वहाँ तक प्लानिंग हो गई या प्रोडक्ट बनेगा। इसके अंदर हो, इसके अंदर भी चार ही एक्सपर्ट्स होते हैं, ठीक है। ये वर्कर्स नहीं है, एक्सपर्ट है, यानी कि मान लो मैनेजर जैसे है, ठीक है, जो सब कुछ ध्यान रखते हैं, ये वर्कर्स नहीं है। तो चार एक्सपर्ट्स रहेंगे। सबसे पहला जो एक्सपर्ट है वो है गैंग बॉस, ठीक है। नाम यहाँ पर थोड़ा अटपटा ऐसा है, गैंग बॉस। गैंग बॉस जो है वो बेसिकली वो आदमी है जो सारा काम करवाने वाला है, यानी कि एम्प्लॉयज़ को संभालेगा, एम्प्लॉय को बोलेगा आपको ये ये सामान बनाना है, सारा काम करवाने का काम इसी करेगा गैंग बॉस का, ठीक है। Actually get the work done, यानी कि यही काम करवाने वाला है। स्पीड बॉस दूसरा जो है वो है स्पीड बॉस। ये जो स्पीड बॉस है ये देखने वाला है कि जो भी हम लोग काम करवा रहे हैं वो सही टाइम पे हो रहा है या नहीं है। मतलब क्या कि देखो जो क्लर्क और जो टाइम क्लर्क था उसने बोला है कि आपको ये जो काम है वो दो दिन के अंदर कर देना है, तो ये देखेगा स्पीड बॉस कि काम जो है वो दो दिन के अंदर हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर नहीं होगा तो स्पीड बोलेगा जल्दी जल्दी काम करो, दो दिन के अंदर होना चाहिए काम, ठीक है। तो स्पीड बॉस का ये काम होता है कि वो इंश्योर करता है कि काम जो है वो स्पेसिफिक टाइम में हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। तीसरा जो है वो है रिपेयर बॉस। इसका काम होता है सिक्योरिटी और मेंटेनेंस का ध्यान रखना कि कोई भी मशीन है अगर वो ख़राब हो गई है तो उसको ठीक करवाने का इसी का काम रहेगा, या फिर अगर कोई मशीन सही से काम नहीं कर रही है तो वो ठीक करवाने का इसी का काम रहेगा। रिपेयरिंग का काम इसी का रहेगा, मतलब ये खुद रिपेयर नहीं करवाएगा, दूसरे से करवाएगा। बस इसके ऊपर जिम्मेदारी रहेगी कि अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो यही जाकर उसको रिपेयर ठीक करवाएगा, या फिर कोई सिक्योरिटी से रिलेटेड है तो यही ठीक करवाएगा। चौथा जो एक्सपर्ट हमारा है वो इंस्पेक्टर है, ठीक है। अब इसका जो काम होता है ये होता है कि ये देखता है कि सारा काम जो है वो सही तरीके से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यानी कि जो भी हमारे जो प्लानिंग डिपार्टमेंट के लोगों ने बोला था कि आपको इस इस तरह से काम करना है, उस तरह से काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये इसका काम होता है इंश्योर करने का कि जो भी उन्होंने स्पेसिफिकेशन दी थी कि आपको इस इस तरह से काम करना है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यही तक है कि according to Taylor with the help of proper division of all activities into planning and implementation management can definitely achieve the required performance from the employees. यानी कि टेलर का हिसाब से कि अगर हम लोग इस तरह से करते हैं, यानी कि मैनेजमेंट और मतलब प्लानिंग और इम्प्लीमेंटेशन को अलग-अलग कर देते हैं, उस दोनों को अलग-अलग एक्टिविटी बना देते हैं, तो इसकी वजह से क्या होगा, मैनेजमेंट जो है वो अपने जो गोल्स है वो उसको आसानी से अचीव कर सकती और जो एम्प्लॉयज़ है उनसे सही ढंग से जो जैसा वो चाहते थे वैसा वो काम भी करवा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए कहते हैं टेलर कि हमें इन इस तरह से प्लानिंग डिपार्टमेंट को अलग रख देना चाहिए और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को अलग रख देना चाहिए।
और छठवां वाला जो हमारा टेक्निक और लास्ट टेक्निक है वो है differential price rate wage plan. मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि हमको इस तरह से अपने वेजेस को, मतलब जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं उनको इस तरह से पैसे देने हैं ताकि वो मोटिवेट हो अपने काम को और कर, अच्छे से करने के लिए। प्राइस रेट मतलब पीस रेट पे कर देना है कि आप जितने प्रोडक्ट को बनाओगे उतने हिसाब से आपको पैसे देंगे। यानी कि आप एक सामान बनाओगे, यानी एक पीस बनाओगे प्रोडक्ट का, यानी कि अगर एक कपड़ा बनाते हो तो आपको हम एक कपड़े पे सौ रुपया देंगे, दो कपड़ा बनाओगे तो दो सौ रुपया देंगे, तीन कपड़ा बनाओगे तीन सौ रुपया दोगे देंगे। तो मतलब जितना आप मेहनत करोगे उतना ज़्यादा आपको पैसा मिलेगा। इस तरह से हमें अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रखना चाहिए मतलब वेजेस प्लान को, ठीक है। तो यही ये टेक्निक है। तो remuneration should be fixed in such a way that average worker is motivated to attain a standard output. यानी कि हमें पैसे इस तरह से देने हैं कि ताकि जो एवरेज मतलब वर्कर है, यानी जो नॉर्मल वर्कर है, वो इस तरह से मोटिवेट हो कि ज़्यादा से ज़्यादा वो मेहनत करे और स्टैंडर्ड जो आउटपुट है जितना आना चाहिए उतना आ सके। Taylor suggested that differential price rate wages system, यानी कि टेलर, Taylor जो है इन्होंने ये जो प्राइस रेट सिस्टम है इसको सजेस्ट किया है कि हमें पीस वेजेस में देना चाहिए, यानी कि एक पीस पे मान लो सौ रुपया देना चाहिए या फिर जो भी रेट होगा वो देना चाहिए, पीस पे रख देना चाहिए। यानी कि मान लो दिन भर में आपको दस पीस बनाने हैं, ठीक है, हर एक दस पीस का जो है आपको पचास रुपया मिलेगा दस पीस का, यानी कि आपको टोटल दिन भर में पाँच सौ रुपया मिलेगा, ठीक है, दस पीस बनाना है। अब अगर आप दस पीस से ऊपर बनाओगे जितने भी तो उसका एक्स्ट्रा आपको पैसा मिलेगा, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं पीस रेट कि आपको दस पीस तो बन, मिल, बनाना ही है दिन भर में, वो तो बनाना ही हो तो फिक्स है दस पीस बनाना, साथ में अगर आप एक्स्ट्रा बनाते हो तो आपको एक्स्ट्रा भी पैसे मिलेंगे, ठीक है। तो इसी को ऐसे ही इस यही मतलब सिस्टम को सजेस्ट किया है Taylor ने कि higher rate are offered to employees who complete the work more than the standard quantity under this system. इसके अंदर क्या होगा कि जो एम्प्लॉयज़ है वो ज़्यादा मेहनत करेंगे और ज़्यादा रेट में मतलब ज़्यादा अच्छे से काम करेंगे और ज़्यादा आउटपुट भी जनरेट कर पाएंगे। तो इसकी वजह से इस टेक्निक, इस सिस्टम की मदद से। On the other hand, if an employee is performing below the standard, he should he be given lower rate of wages. यानी कि मान लो अगर कोई एम्प्लॉय है वो ज़्यादा मेहनत कर रहा है तो उसको ज़्यादा पैसे मिलेंगे, यानी कि देखो ज़्यादा पीस बनाएगा तो ज़्यादा पैसा मिलेगा, दस पीस बनाया तो पाँच सौ रुपया मिलेगा, अगर दो सौ पीस बीस पीस बनाएगा तो उसको हज़ार रुपया मिलेगा। वही अगर दूसरा अगर देखें, अगर एक एम्प्लॉय है वो सिर्फ पाँच दस पीस नहीं बना पा रहा है, सिर्फ पाँच ही पीस बना पा रहा है तो उसको दो सौ पचास रुपये ही मिलेगा। तो जितना मेहनत करेगा उतना ज़्यादा उसको हम उतना पैसा देंगे, और अगर जितना कम मेहनत करेगा उतना कम पैसा देंगे। This technique motivate the employees to attain higher standard performance and earn wages, that is remuneration at higher level. यानी कि इसकी वजह से क्या होता है, देखो आप जितना ज़्यादा पैसा, जितना ज़्यादा काम करेंगे उतना ज़्यादा पैसा मिलेगा, जिसकी वजह से एम्प्लॉयज़ जो है वो ज़्यादा मेहनत करेंगे। यानी कि जैसे अगर मैं ही आपको बोल दूँ कि आप मेरी जितनी ज़्यादा वीडियो देखोगे, हर एक वीडियो पे अगर मैं हज़ार हज़ार रुपये दूंगा तो आप लोग तो कितने सारे वीडियोस देख लोगे, दिन भर में दिन भर वीडियो ही देखते रहोगे।
तो इसकी वजह से क्या होगा कि आप ज़्यादा मेहनत करोगे, ज़्यादा मोटिवेट होगे काम करने के लिए, ठीक है। तो इसी को यही टेक्निक की वजह से क्या होगा, एम्प्लॉयज़ जो है जो कम मेहनत करते हैं तो वो भी ज़्यादा मेहनत करेंगे ताकि ज़्यादा उनको पैसे आ सके, ज़्यादा इनकम हो सके, ठीक है। तो यही ये टेक्निक कहती है कि हमको पीस रेट पे रख देना चाहिए अपने काम को, कि मान लो कि जितना स्टैंडर्ड काम है वो तो होगा ही, मतलब दिन भर में आपको इतना काम करना ही है, उसके साथ में एक्स्ट्रा जब आप काम करोगे तो आपको एक्स्ट्रा पैसे मिलेंगे, यानी कि अगर एक्स्ट्रा पीस बनाते हो आप प्रोडक्ट का तो आपको एक्स्ट्रा उसके पैसे मिलेंगे। तो यही ये टेक्निक कहता है, ठीक है। तो आई होप आपको सारे जितने भी टेक्निक्स है वो समझ आ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट होता है टेक्निक्स के अंदर तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, जो भी प्रॉब्लम है आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में। एंड आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आई होगी। एंड इसका जो नेक्स्ट हमारा जो पार्ट है, यानी कि जो सेकंड चैप्टर हमारा है, वो आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के लिंक में आपको मिल जाएगा। And thanks for watching my video. हम अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना।